हिंदुत्व, राश्ट्रवाद, विकास, ये तीन सूत्र हैं मोधी ब्रांड की राजिनीती की आम चुनावों की घोशना से पहले जब पार्टियां सीटों के बंठवारे में उलजी रही प्रधान मंत्री ने इन तीन पर अपना फोकस नहीं छोड़ा राम मंदिर राम लोगों के लिए खुल चुका है, भक्त बड़ी संख्या में दर्शन के लिए प्रति दिन पहुँचते हैं राश्ट्रवाद का मेड इन इंडिया संसकरन लोगों ने हाल ही में पोकरन में देखा तो लगभग रोज प्रधान मंत्री विकास से जुड़ी किसी परियोजना का उठगाटन करते हैं और ये जरूर बताते हैं कि जिसका शिलान्यास करेंगे उसे पूरा भी करेंगे शहरों को नए एरपोर्ट तर्मिनल्स मिले हैं उने कभी यूपी का छोटा और पिछड़ा शहर कहा जाता था ब्रश्चा चार में डुबी परिवारबादी सरकारों में इतने बड़े पहमाने पर फिकास कारिय और संभव था ये प्रधान मंत्री मोदी का स्टाइल है और इसी का दूसरा चरण मौजूदा लोगसफा चुनाव से पहले काम के पूरा होने की गारंटी की गारंटी बनकर सामने आया है चुनाव से पहले इंडिया गठ बंधन बना विकरा सीटों पर बात बनी नहीं बनी ये सब चलता रहा लेकिन दूसरी तरफ प्रधान मंत्री मोदी चुनाव अभियान के सारे मोचे मजबूत करते रहे अयोज्या में मंदिर एक के बाद एक राजियों में रैलियां, शिलान न्यास, उद्धातर और राष्ट स्वाभिमान से जुड़े फोकरण में स्याने अभियास ये सब राष्टवाद का नया संदेश दे गया अब चुनावों की तारीखें आ चुकी हैं बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो अभी जारी नहीं किया है लेकिन प्रधानमंत्री मोदी अगले पांच साल के काम का ब्लूप्रिंट लेकर जंता के वीच लगातार पहुँच रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी जंता के सामने आने वाले कारकाल की एक ज्छाकी भी रख रहे हैं ये प्रधानमंत्री मोदी का जीत को लेकर आत्म विश्वास ही है कि उन्होंने चुनावों की खोशना के अगले दिन ही कैबिनेट बैठक में मंत्रियों से अगले सौ दिनों की कार योजना बनाने और अगले पांच वर्ष के लिए कामकाज का रोड मैप तयार करने को कहा है विपक्ष के सामने भी चुनावतियां कई हैं जिसमें सबसे बड़ी चुनावति हैं लीडर्शिप में ब्रैंड मोदी जैसी किसी विश्रसनी चेहरे की दूसरे किसी ऐसे कॉमन विजन की जिसे जनता के सामने रखा जाएं हाला कि कॉंग्रेस ने जनता के सामने आरक्षन, जाती जन्गर्ला, किसान, नौजवानों को लेकर एक गारंटी पत्र चारी किया है 35,000 करोड उपैसोला कंपनियों हो जाता है उसमें आपको एक दलित नहीं मिलेगा, एक पिछड़ा नहीं मिलेगा, एक गरीब नहीं मिलेगा राजा की आत्मा EBM में है सही है सही है हिंदुस्तान की हर संस्ता में है ED में है, CBI में है, Income Tax Department में है प्रदानमंतरी मोदी मेराथन प्रचार में चुटे है विपक्ष अपने पूरे सामर्थ से मोदी सरकार को हैट्रिक से रोपने के लिए तत्पर है चन्द दिनों की बाद बची है जनता फैसला सुनाने वाली है बीजेपी के उमीदवारों के नाम का एलान होता है तो नए चेहरों की बाढ़ा जाती है दिल्ली की साथ सीटों में एक के अलावा सारे उमीदवार बदल दिये गए हर्याणा के CM खटर को पद से हटा कर करनाल से टिकट थमा दिया गया पिछले साल विधान सभा चुनावों के बाद नएने CM तैनात कर दिये गए थे ये भी मोदी का स्टाइल है जहां कोई भी अपनी जगे को लेकर आश्वस नहीं हो सकता और आम कारे करता भी पद की उमीद लगा सकता है हर किसी को मौफा फिर चाहे वो जिला प्रधारी हो या फिर फूर्थ लेवल का कारी करना है यह वो सियासत है जिसके जरीए प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी अपने उन विरोधियों को फरास करना चाहते हैं जिन पर बीजेपी वनश्वाद का आरोप लगाती है गांधी परिवार, बिहार में लालू परिवार, यूपी में मुलाइम सिंग यादफ का परिवार, महराश्ट में शरतपवार और उधव ठाकर का परिवार बीजेपी का आरोप है कि इन पार्टियों ने सक्ता में बने रहने के लिए परिवार वाद को बढ़ावा दिया उधर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के फैस्टनों के चलते बीजेपी में उन लोगों को भी शीर्ष तक पहुँचने का मौका मिला जो राजनीती में नई पारिया शुरू कर रहे थे मेरे परिवार जनों मैं आज हर राज्य के भाजपा कायरकरताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुल्निय है सर्प्राइज एलिमेंट पी एम मोदी के काम करने के स्टाइल का एहम हिस्सा है किसने सोचा था कि चुनाप से कुछ दिन पहले हर्याना के मुखी मंतरी मनोहर लाल खटर की कुरसी चली जाएगी और नायाप सैनी को कुरसी दे दी जाएगी किसने सोचा था कि जबरदस जीत के बावजूद शिवराज सिंग चौहान को सीम की कुरसी नहीं मिलेगी और एक नए चेहरे मोहन यादः सीम बन जाएगी किसने सोचा था कि राजिस्थान में अनुभवी वसुंधरा की जगे नए चेहरे को राज की कमान मिलेगी बीजेपी ने अब तक दो लिस्ट जारी की है 267 सीटों पर नामों का एलान हो चुका है इसमें दिल्ली की 7 सीटों में से 6 पर नए प्रत्याशियों को टिकेट मिला है गुजरात में घोशित 7 सीटों में 5 नए चेहरे हैं उत्तरा खंड की 5 सीटों पर बीजेपी ने उम्मीदवार घोशित कर दिये हैं जिसमें 3 सांसदों को रिपीट किया है जबकि 2 सीट पर नए चेहरों को जगे मिली है त्रिकुरा की दोनों सीट पर पार्टी ने मौझूदा सांसद का टिकेट काड़ कर नए चेहरे को मौका दिया है करनाटक की 28 में से 20 सीट पर टत्याशी उतारे हैं जिनमें से 13 सीट पर नए चेहरों को मौका दिया है महराश में बीजेपी में दूसरी लिस्ट में 20 उमीदवारों को चुनावी मैदान में उतारा है इसमें 6 सीटों पर नए चेहरे पर भरोसा जताया गया है बीजेपी ने दोनों लिस्ट को मिला कर 63 सांसुदों का टिकेट कार दिया है मोदी अपनी पार्टी और गठवंधन के सबसे बड़े स्टार प्रचारक है और इस जिम्मेदारी को वो अच्छी तर समझते हैं चुनावूं के एलान से पहले ही वो एक एक दिन में कई-कई शहरों का दौरा करते रहे हैं उनके भाशन किसी भी मौके पर दिये जाएं पर उसका चुनावी संदेश साफ रहता है चाहे कोई अवार्ड समारों हो या फिर नई ट्रेनों को हरी जंडी दिखाना आज जहां पूरी दुनिया अनिश्टित्ता के भवर में फसी हुई है एक भाव बहुत निश्चिद है कि भारत तेज गती से विकास करता रहेगा संघर्ष की आग में तपकर आत्मिश्वास के उस बुलंदी पर आज पधान मंतरी नरेंदर मोदी खड़े है जहां उनके खत्मों को चीत चूनती हुई नज़र आती है विपक्ष ने खेमे बंदी कर दी है सत्ता विरोधी माहौल की बात हो रही तब भी जनता के बीच प्रथान मंतरी मोदी यही हुंकार भर रही पर एकमार आएगा तो देखिए आपका अडियास के आवाज है यह मूड़ आपके रेशन है वैसे तो इस अठारीनी लोग सभा के लिए साथ चरणों में चुनाब हुंगे नतीजे चार जून पॉएंगे लेकिन एंडिये को लगता है कि जनता का मोदी पर और मोदी का जनता पर ऐसा विश्वास बन गया है कि जो दावा प्रथान मंतरी चुनाब प्रचार में कर रहे है वही सच होगा इस बात को समझने के लिए प्येम के पांच दिनों के दौरे देखी दस मार्च को प्रथान मंतरी उत्तर प्रदेश की आजमगर में हवा यड़े का लोकार पड़ करते हैं और दस मार्च को ही जबलपुर में रैली करते हैं 11 मार्च को हर्याना में रैली करते हैं और दिल्ली द्वार का एकस्पिस वेका उत्खा अर्ट करते हैं 12 मार्च को प्रथान मंतरी गुजरात के एहमदबाद में बंदे भारत को हरी झढडी दिखाते हैं 85,000 करोड के प्रोजेक्स का शिलान नियास करते हैं 14 मार्च को प्रियन मोधी तेलंगाना पहुंचे थी, 15 मार्च को प्रथान मंत्री तमिलनाडू का दौरा करती है। प्रथान मंत्री जानते ही कि उनका एक बड़ा लाभार्ती वर्ण भी है, जो जानकारों के मुश्तार बीजेपी का वोड पैना। अब तक देश के पहले प्रथान मंत्री जवाहरलाल नहरू ही है, जो लगातार तीन चुनाव जीतने और अपने दम पर बहुमत वाली सरकार बनाने में काम्याब रहे हैं। अगर प्यम मोदी के दावे सही साबित हुए, तो ये रिकॉर्ड बनाने वाले वो दूसरे ब्रथान मंत्री बन जाएगे।